Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं, आज उनकी फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग है, शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। So let's start. आज मैं सिर्फ ऑरिकल्स यूज़ करूँगी और कार्ड्स आप लोगों को पता है कि मैं इंटुइटिवली निकालती हूँ quick energy update में, बट ये एक कार्ड हम रख लेते हैं। So we have true love. This is the romance of a lifetime. So ये इंसान आपके साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड महसूस कर रहे हैं, आपके लिए ट्रू लव महसूस कर रहे हैं। मे बी आपके पर्सन को एतबार नहीं था ट्रू लव पर, बट आपके साथ जब उन्हें प्यार हुआ, उन्होंने फील किया कि ट्रू लव ऐसा होता है और उन्होंने भी <clears throat> ये फील किया है कि वो ट्रूली आपसे बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं और आपसे प्यार करते हैं। सो मे बी एक लंबे समय के बाद उन्होंने किसी के लिए इतना स्ट्रांगली फील किया। फिर है हमारे पास make the effort. Great love is worth taking the steps you are guided to take. So they feel के जैसे ना चाहते हुए भी वो आपकी तरफ खिंचते चले गए। जैसे यहाँ पर लिखा है taking the steps you are guided guided to take. मैं मेरा इस लफ्ज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा जा रहा है ध्यान, जिससे मुझे ये फील हो रहा है कि जैसे ये इंसान ये सोचते हैं कि ना चाहते हुए भी उन्हें ऐसा फील हुआ कि वो आपकी तरफ खिंचते चले गए और वो रोक नहीं पाए अपने लिए, आपके लिए अपनी फीलिंग्स को। Then we have flirt. Extend your light hearted energy to others. So वो अपने आप को रोक नहीं पाए और वो आगे बढ़ते रहे और उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स बढ़ती चली गईं। And then we have pay attention to the red flags. So उनके लिए ये एक रिस्क था हमेशा से। मे बी ये बात उन्होंने कभी आपको नहीं बताई, बट कोई रिस्क फैक्टर इस कनेक्शन में आपके पर्सन के लिए था। आ, कुछ ऐसा था जिससे वो डरते थे, जो उनके लिए फियरफुल था, जो उनका फियर था। फिर है हमारे पास healing family issues. So maybe ये उनकी फैमिली से रिलेटेड कोई इशू हो सकता है, ऐसा इशू हो सकता है कि मतलब उनकी फैमिली का इन्फ्लुएंस उन पर बहुत ज़्यादा हो सकता है कि वो अपनी मर्ज़ी से कहीं कोई डिसीजन नहीं ले सकते, अपनी मर्ज़ी से कहीं शादी नहीं कर सकते, ये भी हो सकता है। You know ये बड़ा टिपिकल सा है, बट थोड़ा मुझे यहाँ पर ये नज़र आ रहा है कि मे बी उनकी you know family के ख़िलाफ़ वो नहीं जा सकते, but they fell for you और अब वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली आपके लिए फ़ील करते हैं। सो उनको लगता है कि ये थोड़ा एक रिस्क है, इसमें थोड़ा सा टेंशन है। And then we have it is safe for you to love, but they really feel के आपके साथ वो सिक्योर हैं, उनकी फीलिंग्स सिक्योर हैं और उन्हें किसी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं, बिकॉज़ आप दोनों एक साथ जब तक होंगे तब तक जो भी ऑब्स्टेकल्स होंगे आप उनका मुकाबला कर लेंगे, right. Let go of control issues. So I feel कि जैसे वही बात आ रही है कि पहले आपके पर्सन ने इस डर की वजह से, ये जो फैमिली का डर था वट एवर, उस फियर की वजह से कंट्रोल करने की कोशिश की थी आपके लिए अपनी फीलिंग्स को, बट अब ये इंसान नहीं डर रहे हैं। I feel कि अब ये इंसान आपके प्यार के लिए ओपन है, because जैसे जैसे टाइम गुजरा उन्हें महसूस हुआ कि उनके लिए सेफ़ है आपसे प्यार करना, it is safe for them, और आप ट्रस्ट वर्दी हैं, आप कभी नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाएंगे उनकी फीलिंग्स का, आप कभी उन्हें धोखा नहीं देंगे, आपके अंदर कोई लालच नहीं है उनको लेकर। सो ये चीज़ें सारी आपके पर्सन आपके बारे में सोचते हैं कि वो आप पे ट्रस्ट करते हैं और इसलिए भी वो आपसे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं। सो वो आप पर गिव अप नहीं करना चाहते चाहे जितने भी ऑब्स्टेकल्स हों। And then we have chemistry, there is a strong magnetic attraction here. So ये बात मैं पहले कर रही थी कि ना चाहते हुए भी वो उनको ऐसा लगा कि कोई फोर्स है जो उन्हें आपकी तरफ खींचती चली जा रही है और वो ख़ुद को नहीं रोक पाए। आ, जो भी उन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश की थी अपनी फीलिंग्स को आपके लिए, डर की वजह से, फैमिली की वजह से, व्हाटएवर, बट आपके लिए वो जो एक उन्हें फ़ील हुआ कि जैसे कोई फोर्स है जो आपकी तरफ उन्हें लेकर जा रही है। सो ये इंसान आपके साथ एक बड़ी स्ट्रॉन्ग केमिस्ट्री महसूस करते हैं। They really feel कि आप दोनों एक दूसरे को बड़ा अंडरस्टैंड करते हैं। And bottom of the deck पर हमारे पास है soulmate. Yes, this is your soulmate. So आप उनके सोलमेट हैं। This is true love, this is divine connection. I feel कि ये जिस जिन कलेक्टिव के लिए आज मैं ये रीडिंग कर रही हूँ, आप दोनों का कनेक्शन बहुत अच्छा है, हेल्दी है, आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस है जिसकी वजह से आप दोनों परेशान हो सकते हैं या आपकी इस कनेक्शन में कोई परेशानी आ सकती है, बट I really feel कि आप दोनों एक दूसरे से ट्रूली बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और आप ये बात जानते हैं। यहाँ पे कोई फैमिलीज़ का इशू हो सकता है, कोई एक्सटर्नल फैक्टर हो सकता है, बट आप दोनों की केमिस्ट्री और आप दोनों के प्यार में कोई कमी नहीं है। सो, ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.